आज हमें क्लेस डिजाइन बनाएंगी जिसके लिए मैंने यहां पर हॉबी इंडिया का क्रोचट थेड लिया है यह आपको रतन स्टोर पर मिल जाएगा रतन स्टोर यह एक इंस्टागाम स्टोर है वहां पर आप कॉंटेक करके वाटसप पर भी कॉंटेक करके यांज पर्च और उनका वाटसप नमबर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी और इंस्टागाम की लिंक भी मेंशन कर दूगी तो आप दोनों तरीके से उनसे कॉंटेक कर सकते हैं मैं यहां पर लेस डिजाइन बना रही हूँ जिसे हम बेस लाइन में यहां बनाया है मै आपको बनाना बताती हूँ लास्ट वीडियो में मुझे कमेंट आया था कि बेस लाइन भी थोड़ा सा स्टार्ट में बता दे आपने क्या करना है पहले तो आपने अटेच कर लेना है जिसे मैं यहां कॉनर में किया उसके बाद मैं आपने त्री चैन लेनी है वन ट्यू ए तो जितनी आपको लेन चाहिए पहले आप ऐसे ही इसे कंटीनियू बनाती चाहेंगे मैं यहां दागा करूंगी जिसके लिए हम वन चैन लेंगे वन से टू चैन लेकर दागा कर सकते हैं अब यहां पर इसे लोग कर लेंगे बैक साइड में आपके दागा अंदर की तरफ अब जो हमारी डिजाइन स्टार्ट होगी वो इसी कॉर्णर से स्टार्ट होगी तो अगेन हम फिंगर पर धागा फोल करके स्लीपनट ले लेंगे अगर आप मुझे फर्स टैम देख रहे हैं मेक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर दो रेट क्लोकर जो बटन है उसे प्रेस क सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशन आएगी वहां पर अपने अल पर क्लिक करना है ताके में जब भी न्यू वीडियो दालो तो आप लोगो को सकी नोटिफिकेशन मिल सके अब जो यह फर्स्ट हमने सिंगल क्रोचट कॉर्णर पर लिया है उसके उपर हमें सिं dengan टिन बार दागभा फोल्ड करने के बाद ये एक गैप और ये सेकंड गेप दोनो गैप छोड़ देंगे और ये वला सिंगल क्रोचेग पर हम डबल ट्रीपल क्रोचेٹ बना लेंगे परले आपने दो दागों में में से बाहर आना है फिर दागभा फोल्ड करना है दो दगो में से बाहर आना है फिर अखा फोल करके दो दगो में से बाहर आना है फिर दोनों दगो में से बाहर आजाना है इस तरहेके से फिर देंगे हम 3 चैन 1, 2 and 3 अब इस गैप में टॉटल 11 टामस हम डबल क्लोचेट बनाते जाएंगे 1 2 3 4 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and the last 11. इस gap में हमने टोटल 11 टाइम्स डबल क्रोचिट बना लिया. 11 टाइम्स डबल क्रोचिट बनाने के बाद ये जो next gap का single crochet है. इसके उपर हम again single crochet बना लेंगे. इस तरीके से. अब हम लेंगे 3 chain. 1, 2, and 3. 3 chain लेकर ये जो gap है, ये gap में वन टाइम्स डबल क्रोचिट बनाएंगे. इस तरीके से. फिल लेंगे अब हम 2 chain. 1, and 2. 2 chain लेकर हम turn ले लेंगे. और यहां पर हम नीचे 2 chain छोड़ देंगे. और 3rd chain पर हम वन टाइम्स डबल क्रोचिट बनाएंगे. फिल 2 chain लेंगे, नीचे gap 2 छोड़ेंगे, 3rd पर डबल क्रोचिट बनाएंगे. फिल 2 chain लेंगे, 2 gap छोड़ देंगे, 3rd पर हम डबल क्रोचिट बनाएंगे. फिर टू चैन लेंगे दो गैप छोड़ कर थर्ड पर हम डबल क्रोचिट बनाएंगे इस तरीके से अब फिल लेंगे हम थ्री चैन और स्कैप में डबल क्रोचिट बनाएंगे वन एन टू यूँकि जो हमने थ्री चैन ली है वो भी ऐज़ा डबल क्रोचिट काम करेगी तो यहाँ पर थ्री टाइमस डबल क्रोचिट हमारे बन गए अब हम यहाँ पिकॉट बनाएंगे थ्री चैन लेंगे और यह लास्ट वाला डबल क्रोचिट है उसके दो धागों में हम नीडल दाल कर सारे धागों में से बाहरा जाएंगे फिर सेम गैप में हम थ्री टाइमस डबल क्रोचिट बनाएंगे वन त्यू एन त्री इस तरीके से फिर यह गैप छोड़कर नेक्स्ट गैप में सेम यही डिजाइन फॉलो करेंगे पहले तीन बार डबल क्रोचिट बनाएंगे वन ठू एन ठी फिर एक पिकॉट बनाएंगे ऐसा थ्री चैनल लेना है फिर चैनल लेकर यह जो लास्ट डबल क्रोचिट के दो धागे है कि इसमें निडल दाल कर सारे द्हागों में से एक बाहर आ जाएंगे, और फिर अगें ठी टीम्स टबल क्रचिट, वन, टू, एन, ठी, पिर ये गएप छोड़ें लास्ट गैप में, सेम वैसे ही, पहले, three times double crochet, then picot, one, two and three, और फिर, picot complete, then last, three times double crochet, one, two and three, इस तरीके से, फिर जो, यह gap है, इसके उपर, directly हम, single crochet बनाएंगे, यह इस तरीके से, यह हमारी, एक design complete हो गई, तो हमारी design कुछ ऐसी बनती जाएगी, अब, ऐसे ही हम, again, four chain बनाएंगे, जैसे start में किया था, डीडल पर three times थागा, fold करेंगे, double, triple crochet, एक gap छोड़ेंगे, second gap छोड़ेंगे, second gap के single crochet के उपर, यहां पर हम, double, triple crochet बना लेंगे, इस तरीके से, fill लेंगे three chain, और gap में, 11 times, double crochet बनाएंगे, अगर आपने अभी तक वीडियो को like नहीं किया है, और आपके लिए मेरी videos helpful है, तो make sure चैनल को subscribe करके, वीडियो को like भी कर दे, 8, 9, 10, and the last 11, 11 times double crochet बनाकर, यह gap छोड़कर, इसके single crochet के उपर single crochet बना लेंगे, अब यहां से three chain लेनी है, one, two, and three, three chain लेकर, इस gap पर one time double crochet बनाएंगे, फिर two chain लेंगे, two chain का gap छोड़कर, third पर हम double crochet बनाएंगे, फिर two chain लेंगे, दो gap छोड़कर, third पर double crochet बनाएंगे, फिर two chain नेंगे दो gap छोड़ कर third पर double crochet बनाएंगे फिर two chain नेंगे दो gap छोड़ कर third पर double crochet बनाएंगे इस तरी के से फिर लेंगे हम three chain और gap में two times double crochet बनाएंगे क्योंकि जो start में three chain हमने लिया है वो भी ऐज़ा double crochet काम करेगी then picot बनाएंगे picot के लिए three chain नेंगे इन दो दागों में needle डाल कर इस तरीके से picot बना लेंगे फिर three double crochet बनाएंगे फिर ये gap छोड़ कर इस gap में three times double crochet बनाएंगे फिर एक picot बनाएंगे फिर three times double crochet बनाएंगे फिर इस gap में three times double crochet बनाएंगे फिर एक picot बनाएंगे फिर three times double crochet बनाएंगे one two three इस तरीके से तो ये कुछ हमारी design ऐसी बनती जाएंगे अब इस gap पर gap के ओपर single crochet पर हम single crochet बना देगे और आगे की design भी हम बिल्कुल ऐसे ही follow करेंगे I hope के आप लोगों को ये design समझ में आई है और आप लोगों के लिए helpful है मैं थोड़ी सी इसकी और लेंद बनाकर आपको इसका final look बताती है so guys ये है इसका final look I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए helpful है make sure वीडियो को लाइक कर ले comment करके जरूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है मिलते है नेक्स वीडियो में इशाला आपने बहुत सारा देहां लग है मिछे अपनी दुआओं में याद दखेंगा लाफिर